राहूल कांधी की भारत जोड़ यादरा के पंजाब पहुचने के बाद इस पर नई सियासत शुरू हो गई है। मैं कॉंग्रस वालों से पूछना चाहती हूँ कि बिना माफी मांगे इनकी यातरा को पंजाब में आने कैसे दिया। प्रवासी भारतियों से माफे मांगी। उन्होंने कहा कि असुविधा हुई हो तो हमें क्षमा के चिये। मंच पर राष्टपती द्रौपदी मुर्मु के साथ सूरी नाम और गोयाना के राष्टपती भी मौचूद रहे। राज़ौरी हत्यकान को लेकर केंदर सरकार एक्शन में है। सेना के खलाब विवादित टुपणे के मामले में जवाहर लाल नहरू विश्ववे त्याले चातरसंग की पूर उपाध्यक्ष शहला राष्ट की मुश्किलें बढ़ कई है। दिल्ली के उपरा जिपाल विनेकमार्स सक्सेना ने शहला रशीद के खलाब मुकदमा चलानी के मन्जूरी दे दी है। दरसल सान 2019 में शहला राषिद ने भारतिय सेना को लेकर कई विवादित बयान दिये थे। शहला ने एक के बाद एक कई ट्वीट कर भारतिय सेना पर कश्मेरी लोगों पर अत्यचार करने के संगीन आरोप लगाए थे। इन ट्वीट को लेकर दिल्ली पुलिस ने शहला के खलाब राजद्रोह का केस दर्च किया था। बैंगलूरू के नागवारा में अंडर कंस्ट्रॉक्शन मेट्रोपिलर किरने से एक महिला और उसके थाई साल के बेटी की मौत हो गई। महिला का पती और एक बेटी कमभी डूप से खायल है। उन्हें अस्पताल में भरती करा गया है। महिला का परिवार बाइक से जा रहा था तभी पिलरून के उपर किर गया। घटना के बाद इस पर सियासत भी शुरू हो गई है। महिला कराने का निर्देश भी दिया। इससे पहले 6 डिसंबर को कोट में पुनावाला की कस्टडी चार दिन के लिए बढ़ा दी थी। आफ़ता 12 नवंबर से हिरासत में है। केंद्री ग्रिमंत्रिया मिट्राहनी लालकले पर जैहिंद लाइटन साउंड शो की शुरुवात की। अब एक साथ खरिब 700 लोग लालकले पर लाइटन साउंड के नए अफ़तार का लुथ उठा सकेंगे। इसमें सत्रवी शताबदी के बाद के भारती इतिहास के खास बातों को लाइटन साउंड के मदद से उकेरा जाएगा। पूरा शो तीन हिस्से में बटा होका जो लालकले में अलग-अलग जगों से होका। करीब पांच सालों की बाद लाल केले पर लाइटन साउन शो की फिर्स्थर शुर्वात हो रही है। तीस लोग हार्ट अटेक से जान कवा चुके हैं। जो चीन की कुल जनसंख्या से कहीं ज्यादा है तो आज 180 करोड की जनसंख्या के साथ भारत दुनिया का सबसे बड़ा देश होता आबादी के हिसाब से। अगर विभाजन ना हुआ होता तो मुस्लिम आबादी के लिहासे भी भारत दुनिया का सबसे बड़ा देश होता और भारत में मुस्लिम आबादी होती लगभग 57 करोड। सोचिए पूरी दुनिया में 180 करोड मुसल्मान रहते हैं और अगर विभाजन ना होता तो इन मेंसे 57 करोड मुसल्मान सिर्फ एक देश में होते और वो देश होता भारत यानि मुसल्मानों के ह ernstाब से भी भारत दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू देश होता और दुनिया क सबसे बड़ा मुस्लिम देश भी होता और दुनिया अक्या का सबसे बड़ा लोगतंद्र तो होता ही अगर बटवारा ना हुआ होता तो भारत और पाकिस्तान के बीच दंगे नहीं करने पड़ते और आज भी पाकिस्तान के बहुत सारे लोग भारत को याद कर रहे हैं और यही कह रहे हैं कि काश या तो 75 वर्ष पहले भारत का बटवारा ही ना हुआ होता और या फिर काश उनके पूरवज बटवारे के समय हिंदुस्तान आ गई होते और उन्ह पाकिस्तान में इस तरह आज दाने दाने के लिए मोहताज ना होना पड़ता अगर आज भारत एक देश होता तो पाकिस्तान के इन करोडों लोगों की जिन्दगी भी सुधर जाती आज पाकिस्तान का हैदराबाद भी भारत के हैदराबाद जैसा सम्रद होता आज पाकिस् अमरितकाल चल रहा है लेकिन पाकिस्तान में इस समय अकाल चल रहा है। कई वारा आप पूछते हैं ना कि आज कल क्या चल रहा है। तो भारत में तो अमरितकाल चल रहा है और पाकिस्तान में अकाल चल रहा है। और इस संकट की वज़े से पाकिस्तान के लोग आज कैसे भार पार हूँ या इस पार हूँ और आज का ये जो विशलेशन है ये हम खास तोर पर अपने पाकिस्तान के दर्शकों के लिए कर रहे हैं। अहसास हो रहा है पहले आप उनकी स्थिती देखी और आज ये जो दो फादर अफ देनेशन हैं हमारी तरफ से मात्मा गांधी और उनके थे मौमद अली जिन्ना और अगर ये दोनों साथ में एक दिन एक साथ टेबल पर बैट गए होते हैं और इन्होंने ये सुचा होता कि हम एक रहेंगे हमें कोई तोड़ नहीं सकते हैं भारत में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तान को जब बुरी स्थिती में देखते हैं तो बहुत खुश होते हैं भारत पाकिस्तान को अपना दुश्मन देश मानता है और बहुत सारे लोगों को ये देखकर चाहिए पुर्द लड़े गए उसमें पाकिस्तान की भोली भाली जनता का कोई रोल नहीं था और आज पाकिस्तान की जनता बहुत परिशान है आज तमाम देशों को मिलकर इनकी मदद करनी चाहिए अंतराश्टे समुदाय को भी इनकी मदद करनी चाहिए और इनसान तो इनसानी है च बहुत बड़ी नाइंसाफी की है और उन्हें आज ऐसी जगाए लाकर छोड़ दिया है। बहुत बड़ी नाइंसाफी की है और उन्हें आज बड़ी नाइंसाफी की है और वहां इसे पाकिस्तानी रुपया कहते हैं। पाकिस्तान में प्रती किलो दूद की कीमतें थी 114 रुपय अब कीमतें बढ़कर हो गई हैं 1.500 रुपय इसी तरह एक पैकेट ब्रेड 90-100 रुपय सरसों का तेल लगभग 550 रुपय प्रती लीटर बासमती चावल 1.500 रुपय प्रती किलो मूंग दाल 252 रुपय प्रती किलो और एक किलो चिकन लगभग वहाँ 400-600 रुपय के बीच में मिल रहा है और ये सब भी उन्हीं लोगों को मिल रहा है जो इन चीजों के लिए कम से कम 10-12 घंटे लाइन में खड़े हो रहे है पाकिस्तान के शहरों में खादे महंगाई दर पिछले साल जनवरी में 13.3 किस तर पर पहुँच गई है और जिन कीमतों पर लोगों को खाने पीने का सामान बाजार में मिलता है उसकी महंगाई दर भी 13% से बढ़कर अब लगभग 25% तक चली गई है यानि पाकिस्तान के जो हालात हैं वो श्री लंका जैसे हो रहे हैं इसके अलावा पाकिस्तान का विदेशी मुद्रा भंडार लगातार गिर रहा है कम हो रहा है पिछले साल पाकिस्तान के वोरिण रिजर्वस में दौ लाग करोड रुपए की विदेशी मुद्रा थी अब यहांकडा भारतिय रुपे में सिर्फ 93,000 करोड रुपे बचा है यानि पाकिस्टान में 93,000 करो अब ही लगातार आब कमजोर हो रहा है जनवरी 2018 में पाकिस्तान के 110 रुपे एक डॉलर के बराबर थे यानि एक युएस डॉलर 110 रुबे का था लेकिन अब पाकिस्तान के 225 रुपे एक डॉलर के बराबर है जबकि भारत के लगबग 82 रुपे अभी एक डॉलर के बराबर माने जाते हैं इसके लावा पाकिस्तान पर आज 21,20,000 करोन रुपे का कर्ज है यानि पाकिस्तान पर उसकी GDP के 77 प्रतिशत के बराबर कर्ज है और ये आकड़ा इतना ज्यादा है कि अब पाकिस्तान लगबग कंगाल होने की स्थिती पर पहुँच चुका है जैसा मैंने आपको बताया पाकिस्तान की स्थिती अब श्री लंका जैसी हो गई है कंगाली की स्थिती है और थोड़े दिन में शायद पाकिस्तान के पास इतना पैसा भी नहीं बचेगा कि वो बाहर से पेट्रोल और डीजल भी ले सके वर्ष 1971 के युद्ध में जब पाकिस्तान भारत से हार गया था तब पाकिस्तान के ततकाली नराश्पती जुल्फिकार अली भुटो ने अपने एक भाशन में कहा था अगर पाकिस्तान को परमानू संपन्न देश बनाने के लिए उसके लोगों को घास फूस भी खानी पड़ी तो उसके लिए तैयार रहेंगे यानि भुटो कहते थे कि हम घास खालेंगे लेकिन अपने आपको परमानू संपन्न देश बना कर छोड़ेंगे आज पाकिस्तान में यही हो रहा है पाकिस्तान परमानु संपन्न देश तो है उसके पास परमानु बम तो है लेकिन अपने लोगों का पेट भरने के लिए आटा नहीं है बम है लेकिन हत्यार है सेना है लेकिन जनता घास खा रही है और वहाँ बिजली का संकट भी इतना गंभीर है कि रात को साड़े आठ बजे के बाद वहाँ सारे बाजार बंद कर दिये जाते हैं स्ट्रीट लाइट्स और मेरिज हॉल्स की लाइट्स भी बंद कर दी जाती है ताकि बिजली की बचत हो से यहाँ दो बातें बहुत नोट करने वाली है पहली बात यह कि महंगाई भारत में भी है और हमारे देश में भी खाने पीने की सामानों की किमतों में वरदी होती रही है लेकिन भारत में ऐसा कभी नहीं हुआ जब लोगों को पेट्रोल डीजल ना मिला हो या आपको पेट्रोल डीजल के लिए लंबी लाइन लगानी पड़ी हो या मार पीट करनी पड़ी हो या कभी भी आपको सबजियों के लिए खाने पीने की दूसरी वस्तूओं के लिए या किसी भी चीज के लिए कभी लाइन में लगना पड़ा हो या मार पीट की नौबत आ गई हो जबकि भारत में आबादी के लिहाज से चुनोतियां पाकिस्तान से कहीं ज्यादा हैं हमारी आबादी 140 करूर की और पाकिस्तान की आबादी है 23 करूर की महँगाई जरूर भारत में हैं लेकिन बड़ी बात यह है कि किसी को भी अगर कोई भी सामान चाहिए तो बहुत आराम से उपलबद है जैसा मैंने आपको बताया आपको कुछ भी चाहिए आप ऑनलाइन ओर कीजिए आपके घर पहुँच जाएगा लेकिन इसके बावजूद हमारी स्थिती पाकिस्तान ही नहीं बिटिन योरोप के देशों से भी कहीं ज्यादा बेहतर है और आज भारत में महगाई दर है सिर्फ 6% से भी कम जबकि ज्यादतर पश्चमी देशों में महगाई दर 10% या उससे ज्यादा चल रही है आज जिस तरह के हालात पाकिस्तान में हैं वैसे हालात अगर भारत में हो गए होते भारत उतना कमजोर हो गया होता तो पाकिस्तान भारत की इस कमजोर स्थिती का पूरा फाइदा उठाता और अब तक पाकिस्तान हम पर हमला कर चुका होता भारत को चारो तरफ से घेर चुका होता अगर भारत ऐसी स्थिती में है अगर हुटा भारत ऐसी स्थिति में लेकिन भारत ने आज तक इस समय भी पाकिस्तान की इस कमजोर स्थिति का फाइदा उठाने की कोई कोशिश नहीं की है ये बात सही है कि भारत ने पाकिस्तान का बहुशकार जरूर किया है हर अंतराष्टे मंच पर हम उसका वहिशकार करते हैं और हमारी बातचीत बंद है लेकिन हमने पाकिस्तान की इस कमजोर स्थिती का फायदा उठाने की कभी कोशिश नहीं की और भारत की सेना अगर आज चाहे तो पाकिस्तान इतनी बुरी स्थिती में है कि पाकिस्तान के साथ कुछ भी किया जा सकता है पाकिस्तान को पैसे की इतनी आवश्च रखता है पाकिस्तान शायद हमसे लड़ पानी की स्थिती में शायद एक हफ़ता भी पाकिस्तान की सेना हमसे लड़ नहीं पाएगी क्योंकि उनके पास इतना कम सामान बचा है लेकिन फिर भी भारत ने इसका कभी कोई फायदा नहीं उठाया ना जाइज बड़ी बात यह कि पाकिस्तान की जड़ें धर्म की मिटी में दबी हुई है और यही उनकी सबसे बड़ी समस्या है और जब भारत के विभाजन के बाद पाकिस्तान का निर्मान हुआ था तब भी इस विभाजन का कारण सर्फ एक ही था और वो था धर्म और इसी धर्म कटर पंथ ने पाकिस्तान को यहां तक पहुचा दिया और आप यह भी कह सकते हैं कि पाकिस्तान अस्तित्व में आने से प वहाँ आज सरकारों के तमाम फैसलों से लेकर राजनितिक पार्टियों तक सेना सब कुछ धर्म के इर्द गिर्द सिम्टा हुआ है यहां आपको पाकिस्तान के दोहरे माबदरंड भी देखने चाहिए सुर्जिलेंड के जिनेवा में संयुक तराश की जो कांफरेंस हुई उसमें पाकिस्तान को बाहर बाढ़ से राहत के नाम पर अलग अलग देशों ने भारती रुपों में 88,000 करोड रुपे देने का एलान किया है इनमें पाकिस्तान फ्रांस से भी 28,000 करोड रुपे की मदद ले रहा है जबकि उसने कुछ वर्ष पहले फ्रांस को इसलाम विरूधी बताया था और पेगंबर मौमद साब के काटून पर काशित करने पर शारली हब्दो नाम की मैगजीम की कड़ी आलोचना की थी पाकिस्तान अपने आप को फ्रांस का दुश्मन देश मानता है क्योंकि सिर्फ धर्म के आधार पर जब भी फ्रांस ने धर्म कटरवाद और इसलाम कटरवाद के खिलाफ कोई कदम उठाया पाकिस्तान ने हमेशा उसकी आलोचना की लेकिन पैसा लेने के नाम पर पाकिस्तान फ्रांस के पास भी पहुँच गया आज जब पाकिस्तान को पैसा चाहिए तो उसे फ्रांस अच्छा लग रहा है और यही बात सिर्फ फ्रांस की नहीं है पाकिस्तान को वर्ल बैंक ने 16,354 करोड़ अमेरिका ने 817 करोड़ जापान ने 603 करोड़ बिटेन ने 89 करोड़ जर्मनी ने 772 करोड़ साओधी अरब न 81 सो करोड़ और यूरोपेन यूनियन ने भी 4,387 करोड़ रुपे दिये हैं और उसके दोस्त चीन ने भी 818 करोड़ रुपे पाकिस्तान को देने का एलान किया है क्योंकि पाकिस्तान में पिछले दिनों बाड़ आई थी लेकिन बड़ा सवाल यह है कि ये कैसे सुनिशित होगा कि पाकिस्तान ये 88,000 करोड़ रुपे सच मुच में अपने बाड़ पीड़ितों की मदद पर ही खर्च करेगा और इन पैसों का इस्तेमाल भारत के खिलाफ आतंक वादियों पर नहीं करेगा बड़ी बात जो है वो यही है कि पाकिस्तान पैसा तो दुनिया भर से मा लेकिन उन सब को वो लगा देता है आतंक वादियों को पैदा करने के नाम पर आतंक वादियों की ट्रेनिंग के नाम पर इसलिए आज पाकिस्तान के लोगों को यह सोचना होगा कि उन्होंने कैसे लोगों को सरकार में बैठाया उनके जो पूरवज थे उनके जो नेता थे एतिहास एक भूल जो उनके नेताओं ने की है जिसकी शुरुआत की थी मौमद अली जिन्ना ने आज उसी का ये असर है कि पाकिस्तान के लोग इतनी बुरी स्थिती में पहुँच गए है और हम आज यहां दूर से बैठे क्या कर सकते हैं उनके लिए लेकिन दूर जरूर कर सकते हैं कि भगवान करे बहुत जल पाकिस्तान के लोगों की स्थिती ठीक हो जाए कम से कम खाने पीने के लिए उन्हें सामान मिलता रहे यहां सीमा पार से हम बैठ कर यही प्रारतना कर सकते हैं यही दूर कर सकते हैं आपसे एक ऐसे विशे पर बात करना चाहता हूँ, जिससे हो सकता है बहुत सारे लोग अपने परिवार में असहज हो जाएं, ब्लैक और वाइट एक परिवार एक शो है, और आप भी हमसे ऐसी उम्मीद करते हैं, क्योंकि आप भी पूरे परिवार के साथ हमें देखते हैं, और हम इस शो में ऐसा कोई विशे नहीं उठाएंगे, आप ऐसा हमसे उम्मीद करते हैं, जो आपको आपके परिवार के बीच या आपके बच्चों के बीच असहज कर दे, लेकिन मुझे लगता है कि ये वो विशे है, जिससे हमारे देश का हर परिवार, माता-पिता और द अच्चाई है, आज मैं आपसे दिल्ली में रहने वाली एक 20 साल की लड़की के बारे में बात करना चाहता हूं, जिसने बिना शादी किये एक बच्चे को जन दिया, और फिर समाज से इस बात को छिपाने के लिए, अपने परिवार से छिपाने के लिए, इस नवजात बच लोगों की तनख्वाहें बढ़ रही हैं, मल्टी नेशनल कंपनीज आ रही हैं, विचार तेजी से आधुनिक हो रहे हैं, पढ़ाई लिखाई के लिए और नौकरी के लिए अब बच्चों का दूसरे शेहरों में जाना एक आम बात है, आपके भी बच्चे गए होंगी, इ उसी बदलाव का एक साइड एफेक्ट है, हमने बदलाव को तो सुईकार कर लिया, लेकिन साइड एफेक्ट को सुईकार करेंगे, बड़ी बात यही है, अगर आपने इस बदलाव को सुईकार कर लिया, तो आपको साइड एफेक्ट सुईकार करने के लिए भी अब तैयार रहना होगा ये घटना देश की राजधानी दिल्ली की है किसी छोटे-मोटे गाम की नहीं है दूर दराज जगा की नहीं है दिल्ली की घटना है जहां एक 20 साल की पढ़ी लिखी लड़की जो अविबाहित है जिसने शादी नहीं किये उसने पहले अपने घर के टॉयलेट में एक बच्चे को जन दिया और इसके बाद जब उसे ये लगा कि उसका परिवार और समाज इस बच्चे को कभी सुईकार नहीं करेगा इससे उसकी बहुत बदनामी होगी तो उसने इस बच्चे को टॉयलेट की खिड़की से नीचे फिंग दिया जिससे इस बच्चे की मौक प्रवार बात्रूम में की और उसके आस पड़ोस में रहने वाले लोगों को भी इसके बारे में उसने पता नहीं चलने दिया कि ये लड़की प्रेगनेंट है और यही वजा है कि इस हाॉसिंग सुसाइटी में रहने वाले लोगों ने जब इस बच्चे को अपने में जमीन पर पड़े देखा तो वो समझी नहीं पाए कि ऊपर से तीसरी वंजल से इस बच्चे को फेंका गया था बेकिन लोगों को समझ में नहीं आया कि किस फ्लैट से इस बच्चे को नीचे फेंक दिया और इस बच्चे की जिंदगी सर्फ कुछ मिंटों की रही आज स्थितिय है, बच्चा मर चुका है, कुछ मिनट ही जिन्दा रहा और लड़की पुलिस की हिरासत में आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बताना चाहता हूँ ना इसके परिवार की पहचान बता रहे हैं, ना ही आपको ये बताएंगे कि ये लड़की दिल्ली में कहा रहती है तो ये जानने की कुशिश मत कीजिए कि लड़की कौन थी, सिर्फ ये जानिए कि हुआ क्या है और हम ऐसी स्थिति के लिए कैसे तयार हो सकते हैं हाला कि जब पुलिस ने एक-एक करके सभी परिवारों से पूछताच की, पुलिस को पहले लोगों ने पुलिस को बुलाया, फोन किया और कहा कि हमारे कंपाउंड में एक नव जात बच्चा पड़ा हुआ, मिला है, कुछ लोग उस बच्चे को अस्पता ले गए पुलिस को फोन किया, पुलिस आई, पता नहीं चला कि ये बच्चा किसने पहंका है, उसके बाद पुलिस ने तमाम फ्लैट्स में जाकर पुछताच की, तो उसे इस लड़की के बारे में पता चला, जिसके बाद उसने इस लड़की से पुछताच की, और लड़की ने ये और इस तरह बच्चे की हत्या करती है आज बड़ा सवाल यह है कि बिना शादी की ये बच्चे को जन्म देना अपराद है या उस बच्चे को जन्म देने के बाद बदनामी के डर से उसकी हत्या कर देना अपराद है एक और सवाल ये भी है कि आप इस लड़की को क्या मानेंगे? आप इस लड़की को आरूपी मानेंगे? इस लड़की को हत्या का आरूपी मानेंगे? या इस लड़की को खुद एक विक्टिम मानेंगे? खुद एक शिकार मानेंगे? ये बात बिलकुल सही है कि किसी भी दीकिए बच्चे को जन्म देती है तो क्या ये ऐसी स्थिती है ऐसी चीज है कि इसके लिए या तो उस बच्चे को मार दिया जाए या फिर लड़की को आत्मत्या करनी पड़ जाए और सोचिए आज जब दुनिया तरक्की कर रही है इंसान चांद पर पहुंच चुका है अल बच्चे को जन्म देने के बाद खुद ही मार देती है तो ये कितनी दुखत बात है इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किन है ये वो लोग हैं दुनिया में जो आधूनिक विचारों का समर्थन करते हैं देखिए सडकों पर जाते हैं मीडिया इनकी पूरी कवरेज करता ह लेकिन जब इस तरह की घटना आती है तो हमें लगता है कि हमारा समाज आज भी बदला नहीं है पुलिस का कहना है कि इस लड़की के माता पिता उसके बारे में सब कुछ जानते थे लेकिन क्योंकि वो 7-8 महीने पहले ही दिल्ली की इस हाउसिंग सुसाइटी में शिफ्ट ह हुई है वो भूलने के लिए तैयार हैं और वो अपनी बेटी का हर कीमत पर साथ देंगे तो कैसा होता चाहिए तब ये बच्चा भी जिन्दा रह जाता उस लड़की को भी अपनी बाकी के जिन्दगी अब जेल में नहीं बितानी पड़ती और उसके माता पिता भी इस तर परिवार के बारे में चर्चा हो रही है ये लड़की कहां रहती थी उसके बारे में चर्चा हो रही है सब लोग ये जानना चाते हैं ये लड़की कौन थी लेकिन कोई ये नहीं जानना चाता कि इस मामले में इस लड़का कौन था इस मामले में इस लड़की के माता पिता स पूछा जा रहा है कि उन्होंने अपनी लड़की पर ध्यान क्यों नहीं दिया उस पर नजर क्यों नहीं रखी या वो जब घर से नौकरी करने के लिए बाहर जाती थी तब उससे कोई सवाल क्यों नहीं पूछा कि वो कहां जा रही है किस से मिल रही है लेकिन कोई भी उस पाता-पिता को दोशी मनता है और यही डर इस लड़की को भी था और इसलिए उसने अपने इस बच्चे को तीसरी मंजिल से नीचे फिक कर माड डाला और देख लीजे आप बड़ी बात यह है आज हम यह कहना चाहते हैं कि उस लड़के की खोज होनी चाहिए उस लड़के से इस लड़की का साथ देने से इनकार कर दिया और अगर इनकार भी कर दिया तो ऐसी सिती नहीं होनी चाहिए थी कि या तो लड़की खुद आत्मत्या के बारे में सोचने लगे या अपने ही बच्चे को अपनी हाथ से उसकी हत्या कर दे आज से कुछ दशक पहले तक ऐसी महिला के माँ बनने को एक सामाजिक बुराई के तौर पर देखा जाता था उधारन के लिए आपको एक आज उधारन देता हूँ वर्ष 1969 में एक सुपर हिट फिल्म आई थी जिसका नाम था अराधना इस फिल्म ने राजेश खन्ना को देश का सबसे बड़ा सुपर स्टार बना दिया था। इतनी सुपर हिट फिल्म थी लेकिन ये फिल्म एक ऐसी महिला के जीवन पर थी जो एक व्यक्ति से शादी करती है लेकिन इस शादी के बारे में दुनिया को पता चलने से पहले ही उस लड़के की मौत हो जाती है और जब ये महिला उस लड़के के बच्च करना पड़ता है और बात सिर्फ इस फिल्म की नहीं है कई फिल्म में ऐसी घटनाओं को सामाजिक बुराई के तौर पर दिखाय जाता है और इन फिल्मों के अच्छी बात यह कि इसमें आखिर में सब कुछ ठीक ठाक हो जाता है जब लोग ऐसी फिल्मों को देखने के लिए तो आखिर में जो हैपी एंडिंग जिसे हम कहते हैं हैपी एंडिंग पर लोग तालियां बजाते हैं और जो कुछ फिल्म में दिखाय जाता है उसे चुप चाप सुईकार कर लेते हैं लेकिन जब यही लोग ठीटर से बाहर निकलते हैं यह उन चार लोगों का रूप ले जिससे हर लड़की डरती है और सोचती है कि इन चार लोगों को उनके बारे में पता चला तो उसकी बदनामी हो जाएगी यानि यह लोग ठीटर में तो ताली बजाते हैं हमारे समाज के लेकिन बाहर जब निकलते हैं तब उन्हें वही बात सुईकार नहीं आपको जानकर ह कि अब हमारे देश की सरकारी विवस्ता सिंगल मदर्स के हिसाब से बदल रही है तो बड़ा सवाल आपके लिए यह लेकर आया हूँ क्या हमारा देश सिंगल मदर्स और अविवाहित माओं के लिए तयार है क्या अब हम उन्हें सम्मान की दृष्टी से देखने के लिए त बताना आवश्यक नहीं है पहले यह आवश्यक होता था हर फॉर्म पर लिखा होता था पिता का नाम क्या है और पिता का नाम बताना अनिवारे था लेकिन अब यह कानून बदल चुका है इसका मतलब यह है कि सरकार भी यह चाहती है सरकार जो है ऐसी माओं को जो सिंगल मद हैं आज सिंगल मदर की श्रिणी में आती हैं देखे सोशल अवेरनेस से जादा हमें एज़ा सोसाइटी जादा सेंसिटिव होनी की जरूरत है और ओपनली सोचने की जरूरत है हम लोग बहुत जल्दी लोगों को स्टिग्मेटाइज कर जाते हैं हम उसका करेक्टर पर एक रहता है आदमी के साइकॉलिजिकली के लोग क्या सोचेंगे लोग क्या कहेंगे उससे ज्यादा आदमी फिर कुछ सोच नहीं सकता सोसाइटी को अपने नॉम्स के अंदर लोगों को एकसेप्ट करना बहुत जरूरी है ओपनली और उनके साथ एंपथाइज करें सें लड़की प्राइवेट सेक्टर में काम करती है लड़की दिल्ली जैसे महानगर में रहती है लड़की एक रिष्टे में है और बिना शादी किये एक बच्चे को जन्म दे देती है लेकिन उसके अंदर इतनी हिम्मत पैदा नहीं कर पाता हमारा समाज और उसका परिवार कि कि वो इस बच्चे को सुखार कर सके समान के साथ यहाम यह ज़रूर जोड़ना चाहता हूं और फ़र वो इस बच्चे को पाल पोसकर बड़ा कर सके और आस्तेती यह है कि बच्चा मर चुका है लड़की पुलिस के हिरासत में है और उसका परिवार भी पूरा जीवन अब उनके पड़ोसी, उनके रिश्यदार, उनके दोस्त, लड़की को ये बता सकते थे कि गलती हुई है या गलती नहीं भी हुई है, ये एक स्थिती है और इसे हमें सुहिकार कर लेना चाहिए और उसके बाद ये जो सपोर्ट सिस्टम होता है किसी विक्ति का, उन्हें इस लड़की को सपोर्ट करना चाहिए था और फिर जो भी उस्तिती में सबसे अच्छा हल हो सकता है, वो हल इस समस्य का निकालना चाहिए था वो कैसा भी आल होता, लेकिन वो ये नहीं होता कि बच्चे की हत्या कर दी जाए, लड़की की हत्या कर दी जाए, या फिर लड़की को आत्महत्या करनी पड़े और ये केस्टडी ऐसी है जिसके बारे में आज हमारे समाज को सोचना होगा और हमारे समाज में ऐसा नहीं है कि इस तरह के cases हुए नहीं है आपने देखा होगा हमारे देश में ऐसे बहुत सारे cases हुए जहां एक अवे बाहित मैला ने किसी बच्चे को जन्म दिया है और उसने पूरी हिम्मत के साथ समाज का सामना किया है परिवार का सामना किया है और उसी परोसियों का सामना किया है और खुल कर ये बताया है कि हाँ मैं एक आवेबाहित मा हूँ ये मेरा बच्चा है और वो बच्चे आज पूरे सम्मान के साथ जी रहे हैं कई cases में तो वो बच्चे भी जीवन में बहुत सफल हो गए हैं और वो माएं भी आज हैं मैं आज ये चाहूंगा कि हमारे देश में ऐसी जो माएं हैं जो आज इस थिती में कि लोग उनकी बात मान सकते हैं उनकी बातें सुन सकते हैं कम से कम उन माओं को और उन बच्चों को बाहर निकल कर आना चाहिए और बताना चाहिए कि स्थिती क्या होनी चाहिए और ये स्थिती ब्लैक और वाइट में होनी चाहिए आज जो मैंने खबर आपको बताई है ये ब्लैक में है लेकिन हमें इसे ले जाना है वाइट में जहां हर ऐसे बच्चे को भी पूरे सम्मान के साथ जीवन का अधिकार होना चाहिए और हर बच्ची को हर लड़की को भी पूरे सम्मान के साथ हमारा समाज सुविकार कर सके आपको एक ऐसी तस्वीर दिखाएंगे जिसके बारे में आप पिछले 75 वर्षों से कलपना तो करते आ रहे हैं, सोचते भी आ रहे हैं लेकिन आप हमेशा ये सोचते होंगे कि ऐसा हम चाहते तो हैं लेकिन ये कभी हो नहीं पाएगा और इसलिए कह रहा हूँ आपको कि अब आपको दिल्ली के लाल किले की ऐसी ही एतिहासिक तस्वीर दिखाते हैं जो आपने सिर्फ कलपना की थी जिससे आपको आज ये पता चलेगा कि कैसे अब लाल किले का भी भारती करण हो चुका है आज भारत के ग्रेह मंतरी अमित शान ने लाल किले में लाल किले पर एक लाइट एंड साउंड शो का उधगाटन किया और इस शो को जो नाम दिया गया है वो है जैहिंद इसमें लेजर लाइटिंग से लाल किले पर ओम की आकरती को अंकित किया गया और इस बार के शो की खासियत ये है कि इसमें मुगलों का इतिहास या मुगल शासकों का महिमा मंडन नहीं है बलकि इसकी जगा इस लाइट शो में मराठा योद्दाओं की कहानी बताई गई है 1857 के विद्रो की शोरे गाता को दर्शाय गया है और लाल के ले की दिवारों पर भारतीय राष्ट्रिय सेना के उद्धे और भारत के गौरवशाली इतिहास को अंकित किया गया है और ये पहली बार है जब आप लाल के ले की प्राचीर पर ओम की ध्वनी को सुन पाएंगे तब से आज तक आत्मा की संस्कृती ही धारते संस्कृती की आत्मा है और ओम की ध्वने उस परम भ्रह्म का स्वरूप तब से आज तक आत्मा की संस्कृती ही धारते संस्कृती की आत्मा है और ओम की ध्वने उस परम भ्रह्म का स्वरूप तो आज का जो सबसे बड़ा बदलाव आप देख सकते हैं आपने देखा होगा हमारे देश में अक्सर ये चर्चा चलती रहती है कि हमें अपने इतिहास को बदलने की आवशक्ता है हमारा इतिहास सिर्फ गुलामी का इतिहास नहीं है हमारा इतिहास शौरे का इतिहास है हम सिर्फ गुलाम नहीं थे और जिनोंने हमें गुलाम बनाया है इतिहास के नाम पर हमें उनका महिमा मंदन करने की कोई आवशक्ता नहीं है और ये पहली बार हो रहा है जब लाल किले पर जिसे हम मुगल सामराज्य का सबसे बड़ा प्रतीक मानते हैं जिसे हम मुगल शासकों का प्रतीक मानते हैं और हमारे लिए ये गुलामी का भी एक प्रतीक है लेकिन कभी हमारे देश की तियास की किताबों में इस पर सही विचा चार रखे नहीं गें इसलिए आज भारत के हर व्यक्जती को शायद अपनी आखोंगों पर विश्वास नहीं हो रहा होगा अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा होगा जब वो ये देखेंगे कि लाल किले पर ओम की ध्षणी गूंज रही है तो आज का जो हमारा शीरश प्रशक है इस कहानी का वो यही है लाल किले पर ओमु तब से आज तक दिल्ली में लाल किले का निर्मान पांचवे मुगल शासक शाजाने करवाया था और ये बात है वर्ष 1638 की लगभग 10 वर्षों में तयार हुई इस दरोहर का मकसद था मुगलों की राजधानी को आगरा स दिल्ली शिफ्ट करना शाजहां वही मुगल शासक था जिसने ताज महल का भी निर्मान कराया था शाजहां से पहले जो चार मुगल शासक आए वो थे बाबर, हुमाईू, अकबर और जहांगीर उन्होंने आगरा को ही अपनी राजधानी माना था लेकिन शाजहां के बाद प्रतीक चिन बन गया और अजादी के बाद भी लाल केले को भारत ने एक गौरव शाली प्रतीक चिन के रूप में देखा, लेकिन हमेशा जो इसकी पहचान रही है, वो मुगल सामराज्य के तौर पर ही रही है। यह है कि मुगलों ने भारत की सांस्कृतिक धरोवरों पर कबजा किया, उन्हें नश्ट किया और उन्हें नश्ट करके अपने धाचे विक्सित किये और भारत इन्ही धाचों का अब भारती करण कर रहा है। और अब आपने देखा कि अब हमने लाल किले का सही माइने में भृतिय करण कर दिया है लाल किले पर आज ओम की ध्वणी गूंज रही है। तो बहुत सारे लोगों की आँखों को और कानों को आज लाल के लिए पर उम की ध्वनी सुनकर बहुत सुकून मिला होगा. अब आपको बताते हैं कि आज सुप्रीम कोट ने जोशी मठ में जमीन धसने के मामले में इंटरफेर करने से दखल देने से इंकार कर दिया. सुप्रीम कोट ने कहा है कि उन्हें ये मामला इतना अरजिंट नहीं लगता कि वो इस पर दखल दे. आज उन्होंने तीन बड़ी बात सुप्रीम कोट ने कही है. अदालत ने जोशी मठ के मामले पर तत्काल सुनवाई से इंकार किया. दूसरी बात अदालत ने कहा कि जरूरी नहीं है कि सभी मामलों की सुनवाई सुप्रीम कोट में ही हो. यानि ये इतना बड़ा मामला नहीं है कि इसे सुप्रीम कोट में लाया जाए. तीसरी बात सुप्रीम कोट ने कही कि देश में लोकतांतरिक तरीके से चुनी हुई दूसरी संस्थाएं मौजूद हैं जो ऐसे मामलों का निप्टारा कर सकती है यानि उनका जो इशारा है वो ये है कि भाई हमारे देश में बहुत सारी सरकारे हैं राज्य सरकार है, केंद्र सरकार है, दूसरी संस्थाएं हैं, उनके पास जाईए और उन से कहिए कि वो इस समस्य का निप्टारा करें, हमारे पास मत आईए. इसके साथ ही सुप्रीम कोट ने, अब कहा है कि वो इस मामले की अगली सुनवाई, सोला जनवरी को करेगा, और सोला जनवरी तक तो बहुत पानी निकल जाएगा, अब जोशी मत की स्तरासदी का भावनात्मक पहलू देखिए, जोशी मत में कई ऐसे परिवार हैं, जो अपना कोई, उनका कई पीडियों का रिष्टा है, इसलिए वो अपने घरों को छोड़ कर नहीं जाएंगे. देखने के लिए, मिलने के लिए, वो हाल समझने के लिए, अगर आप यहाँ कुछ समझ पा रहे हैं. मैं तो यहीं पर जॉब भी करती थी, आंगन बाडी में, लेकिन इसी बार मुझे जाना पड़ा है, मेरा तो आदा जीवन यहीं बीट गया, 45 साल होने वाले हैं, मुझे यहाँ पर. मेरे दड़कियार दो दामा सम्झ पार्थे, अब जोशी मठ में कुछ लोगों ने पूजा पाठ भी शुरू कर दी है, अब आप देखिए, दोनों बातों में अंतर देखिए, हल्दवानी में भी यही हो रहा था, हल्दवानी में भी लोगों को कहा गया था कि वो अपने गरों को छोड़ दे और वहाँ पर लोगों ने दुआएं पढ़नी शुरू कर दी थी, और लोग कह रहे थे कि हम अपने घरों को नहीं छोड़ेंगे, सुप्रीम कोट ने तुरंत उनकी सुनवाई भी की और उन्हें तुरंत राहत भी दे दी, यहाँ पर लोग दुआएं नहीं सुन रहीं, तो शायद भगवान ही उनकी बात सुन ले। तो एक तरीका तो लोग यह अपना रहे हैं, कि लोग रो रहे हैं, भावोख हो रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं और अगला तरीका यह है कि लोग अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आज जोशी मठ में हो रहा था अदाधुंद कंस्रक्शन का जब होटेल्स बनाए जा रहे थे जब लगातार ये कंस्रक्शन हो रही थी जब इन पहाड़ों के सीने में ड्रिलिंग की जा रही थी तब सरकारों ने इसे नहीं रोका अब उन होटेल वालों की वज़े से उस पूरी कमर्शिल एक्टिविटी की वज़े से आम लोगों के घर गिर रहे हैं बह रहे हैं आम लोग विस्थापित हो रहे हैं और लोग ये कहते हैं कि आपने उन होटेल्स को बनने ही क्यों दिया तो आज हम उत्राखंड की सरकार से पूछना चाहते हैं उत्राखंड में अब तो बहुत समय से बीजेपी की सरकार है इस से पहले कॉंग्रेस की सरकार थी उत्राखंड में इस इलाके में विधायक भी रहा होगा हर बार विधान समय में जो चुनाव लड़ता होगा इन्हीं लोगों के वोट लेता होगा इसके अलावा वहाँ सांसद भी होगा प्रशासन भी होगा, सरकारे भी होगी जब ये सब अदा धुंद एक कमर्शल एक्टिविटीज वहाँ पर चल रही थी जब लगा तार वहाँ पर सुरंगे खोदी जा रही थी नए नए प्रोजेक्ट्स लाए जा रहे थे जब वहाँ पर एक के बाद एक होटेल्स बन रहे थे तब सरकारों ने उसे क्यों नहीं रोका और ऐसा नहीं है कि सरकारों को पता नहीं था अलग-अलग कमिटीज ने अलग-अलग एक्सपर्ट्स ने वर्षों से ये बात सरकारों को बताई है कि यहाँ पर इस तरह की गत्विधियों को रोक दीजिए वरना एक दिन ये पहाड गिर जाएंगे लोगों की जान मुसीबत में पड़ जाएगी लेकिन ये सरकारें रुकी नहीं और विकास के नाम पर या अलग-अलग कारणों से या रोजगार के नाम पर यहाँ पर ये सब चलता रहा और आज जिन लोगों ने पैसा कमाना था वो तो पैसा कमा चुके जिनुने होटेल बनाने थे उन्हें लागों करोणों रुपय कमा लिया परेटन के नाम पर बाजारों के नाम पर और अब जब मसीबत आई है तो सबसे बड़ी कीमत चुका रहे हैं आम लोग और खरीब लोग जिनें अपने गहरों से अब बाहर निकाला जा रहा है तो ये एक बहुत बड़ी किस्टडी है कि कैसे हमारे देश की जो सरकारे हैं वो सोती रहती हैं वो विकास के नाम पर अदा धुन कंस्रक्शन का काम करती रहती हैं पहाडों को जरजर बनाती रहती हैं खोती रहती हैं उनके सीने को चलनी करती रहती हैं और आखिर में वहां की जो जन्रता है वो उसकी सबसे बड़ी विक्टिम बनती है। और आखिर में विक्टिम बनती है।